दावत ही जाएजे एवाद पण भगवाननी क्रपा संतनी क्रपा संसार के बंधन से मुक्त नहीं हुआ जा सकता आप देखें आपको बंधन है क्या जिस घर में आप रहते हैं उस घर में आपको आनंद आता है जिस परिवार में रहते हैं उसमें आनंद आता है जिस भोजन को करते हैं मज़ा आवेचे भोजन में तो बंधन क्या जिए लेकिन इनमें आनंद है नहीं इनमें आनंद आपने खोज लिया है खरेकर आनंद न थी अगर आनंद होता अगर आपको आनंद मिल गया होता शुख मिल गया होता शांती मिल गई होती तो आप मंदर जाते ही ना मातमाओं के जाते ही नहीं साधू संतों के पास जाते ही नहीं गुरू बनाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती इनमें मतलब सूछे जेकली संपत्ति तमारे पास एच्छे जितना भी धन तमारे पास है जो भी साधन तमारे पास है आर में जाते हैं साधूनी सेवा करो बासों सादू हो के पास जाते हैं। उनकी सेवा करते हैं। क्योंकि आपको शांती चाहिए। रोटी, कापण मकान खे टमारे पास ہے। पजीस आप माटे दुखी जो तरृ में। बस भधू उचेत तमारे पास। दुकी क्यों है फिलाब। क्यूंकि शांती नहीं। सबकुछ होते हुए भी सांती न होने के कारण मनुष्य दुखी हो जाया करता है। उस सांती को पाने के लिए मनुष्य जगए जगए जाता है। धर्म का सहारा लेता है। बिना धर्म का पालन किये मनुष्य को शुक और सांती नहीं मिल सकती। दो भाई थे, एक का नाम था संख, एक का नाम था लिखे थे, संख लिखतव, दो भाई थे, एक छोटा था, एक बड़ा थे, दोनों भाई के पिताजी देव हो गए, तो दोनों भाईयों ने संपत्ती का भाग पाल लिया, पटवारा करी लिए, अर्धी अर्धी संपत्ती कर एक दिन छोटे भाई ने मोटा भाई के केरी के बगीचा में से दो फल केरी के ले लिए और मोटा भाई ने देख लिया जो ही लिदा कि मारा नाना भाई चोरी करे थे केरी नी पकड लिया क्यों भाई चोरी की तुमने तो उसने का ने भी आई तो आपका बगीचा भाई का बगीचा तो भाई की क्या चोरी करेगा और आम केरी की क्या चोरी इसमें का ना ये बात कब तक ठीक थी जब तक हमारा बटवारा नहीं हुआ था भाग नहीं हुआ था जरे भाग पड़ी गया तो आमार आयाता रहा पटियू बिना मांगे कोई बस्तू नहीं लेनी चाहिए ये सिद्धानत है अदबतानाम पादानम इंसा चैवा बिधानता बिना दी हुई बस्तू ले लेना ये चूरी करना कहलाता है तो छोटे भाई ने कहा कि ठीक है भाईया मैंने चूरी की तो आप सजा दे दो तो बड़े भाई ने कहा कि सजा देने का अधिकार मुझे को नहीं है सजा देने का अधिकार राजा को राजा के पास जा छोटा भाई राजा के पास गया राजा के पास जा कर कहा कि महाराज मैंने चोरी किये मुझे दंड दे दो तो राजा ने कहा कि तुमने बहुत छोटी चोरी किये दो केरी के फल लिए हैं मुझे उपर फल भोगना पड़ेगा यह पाप साथ में लेकर के जाऊंगा मैं जब मरूंगा उपर भोगना पड़ेगा इसलिए आप यहीं मुझे दंद दे दो नहीं माना तो राजा ने मंद्री से पूछा हमारे राज्य में चूर की सजा क्या है तो मंद्री ने कहा हमारे राज्य में चूर की सजा है कि दोनों हाथ काट देते उसने दोनों हाथ आगे कर दिया कसाई आया और दोनों हाथ कापी दिदा बनने हाथ कापी दिदा कटे हुए हाथ में दवा डाली अपने भाई के सामने आया भाई मैंने राजा से दंड़ प्राप्ट कर लिया बड़े भाई ने कहा कि भाईया तुम रणमुक्त हो गए तुम रणमुक्त थाई गया चो एक मेने के बाद पित्र पक्ष्य आया तो मौटा भाई नदीम है पिता जी को जल देने और उसने छोटे भाई से कहा कि भाईया तुम भी पानी दो तो छोटे ने कहा कि नाना भाईय ने कहा कि मारा तो हाथ न थी हूंके भी देतरपन करीश का नहीं नहीं कटे हाथों से करो डाल पानी के अंदर हाथ डाल और एमन कर तो छोटे भाई ने दोनों हाथ अंदर डाले और तीन बार ऐसे किये चोथी बार हाथ उपर निकाले तो दोनों पंजे लगी हुए थे हाथ में उपर ती पूर्बत जोई रहा था कि मारा ढीकरा मारा छोकरा धर्म नों पालन करे छे बहुँ नानकडी गलती है थी बहु नानी गलती है आँ केरी नी चोरी अम हुँ लेकिन धर्म का त्याग नहीं किया दोनों भाई ने राजा के सामने पहुँच गया कि मेरे मुझे दंद दो सजा दो धर्म का पालन किया तो उस धर्म ने उसके दोनों हाथ बापिस दे दिये पूर्बजो ने दोनों हाथ बापिस दे दिये उस नदी का नाम है बाहुदा नदी करतोया नदी गुजरात में हि कहीं है पुराण में कथा है पुराणों की कथा है दर्म एनी रप्षा करे छे तमें एकला छो बस्तीना बाहर जाओ छो चार मारस तमें मड़ी गया तमारे शिर के ऊपर डंडा मारने लगा आप क्या करोगे उस समय उस समय वहां कोई है नहीं आपके शवाए तमारे शवाए बीजा कोई छे नहीं कैसे रक्षा करोगे आपके सिर की रक्षा करने के लिए दोनों हाथ उपर आएंगे और ऐसे कर लेंगे हाथ तूट जाएगा तो दूसरा लग जाएगा सिर फट जाएगा तो सिर भी जाएगा हाथ भी जाएगा दोनों मर जाएंगे तो जो तुमारे पास होता है जो तुमारे नियर होए छे आप तुमारी रक्षा करे छे हाथ तुमारे पास थे पास में पैर भी थे लेकिन पैर माते की रक्षा नहीं कर सकते थे हाथ पास में थे हाथ ने तरंत सिर्की रक्षा की क्यों हाथ पास में थे तो हाथ ने आपकी रक्षा की तमें परदेश जाओ चो तो रुपईया लईने जाओ चो ना तो आपत्ती में रुपईया तमारे काम पढ़े चे क्यारे काम पढ़े चे जारे तमारी जेब में रुपईया होई तो नहीं होई तो आपत्ती दूर नहीं धते ये भी जिलीते धर्म ना पालन करशो तो धर्म तमारे पास हशे तो धर्म तमारी रक्षा कर से, धर्मो रक्षती रक्षता, धर्म जिसके पास होता है, धर्म उसकी रक्षा करता है, गाउं की देवी है, ग्राम दे होता है, हमारी परंपरा से जेनी पूजा थाए से, उसकी पूजा करना गरीब होता है, और धर्म का पालन जो करता है, धर्म उसकी रक्षा करता है जब भगवान तरीकिष्ण गोलोग चले गए सौनकादी रिष्यों ने सूत जी से पूच्छा भागवत जी में कथा है सोनकादी रिशियों ने सूत जी से पूँछा कि गुरूही योगे स्वरे कृष्णे ब्रह्मान्य धर्म बर्मानी भगवान त्रीकृष्ण के अपने धाम चले जाने पर बताईए धर्म किसकी सरण में गया तो जो तमें बदा जितला प्राणियों चे धर्मनी सरण में जाये चे पर भागवत जी में पृष्णी उभवा थाये कि धर्म शानी शरण ली दी कौन की किसकी शरण धर्म ने ली तो कहना होगा धर्म धर्मात्मानी शरण ग्रहन करे छे धर्म धर्मात्मा की शरण लेता है धर्मात्मा कौन थे धर्मात्मा थे राजा परिक्षित धर्म कौन था धर्म था बैल प्रतिवी कौन थी प्रतिवी थी गव तो गव और बैल दोनों राजा परिक्षित के पास गए और राजा परिक्षित ने देखा कि दोनों को एक काला परुष जो राजा का विश्धारण किये हुए है दोनों को मार रहा है तो राजा परिक्षित ने तलवार निकाल लिए कौन है जो मेरे राज जमें मेरी गाई को मार रहा है बेल के तीन पैर नहीं थे एक पैर था किवल बड़ा दुनों एक पैर है तो और गाई रोती थी गाई के आँखों में से आशू गह रहे थी राजा परिच्छित ने जब देखा क्रोध आ गया उन्हें राजा परिच्छित ने तलवार निकाली कल्योग समझ गया मारा जाऊंगा अपना सही रूप दिखाया उनके चरणों में गिर गया मेरी रक्षा कीजिए रक्षा कीजिए रक्षा की गव माता ने अपना रूप दिखाया बेल ने कहा मैं धर्म हूँ कली के प्रभाव के कारण लोगों ने धर्म कर्म करना छोड़ दिया है और मेरे तेन तीन पैर चले गए है एक पैर बाकी है जिसका नाम सत्त सत्त केवल बच गया था तो वहां धर्म ने राजा परिच्छित धर्मात्मा परिच्छित की सरण ली केवानो अर्थशो जहां संत होते हैं जहां महात्मा होते हैं वहां धर्म होता है जहां धर्म होते हैं वहां भगवान होते हैं जहां भगवान होते हैं वहां सुख और सांती हुआ करती है मनुष्य के जीवन में उसके परिवार में उसके समाज में के गाउं में बहुत मतवेद होते हैं बहुत मनवेद होते हैं और बहुत से मतवेद मनवेद राजकारण वाड़ा पड़ुबा करी दे चे तमारा बीच मा। कर अनगे पंच सर..पंच बना करें प्रेक्ट करें प्रेक्ट नगेनें सुनषेटों करें कोई कोई सर…टीक्ट से कारें जब बात साम्ड़ा ज़ारे शेवा करवानी इच्छा छे तमारी के वोल मात्र शेवा करवानी छे तमारे कहीं लेवानों नथी तो कोई सेवा करे तमारे एनसामे हुबा थवानी हुज ज़्यवर छे तूटूणी मा बात साथ मुद्दानी बात छे जब तुम्हें शेवा ही करना है तो कोई शेवा करें बाजब करें कांग्रेस करें बस्पा करें दरवार साथ करें चाहे पटेल साथ करें चाहे कोई बीजा साथ करें क्या कोई शेवा करने तयार है ना गाव मैं एक सरपन चो करके उसको करने लेकिन बात क्या है इंको पैसा कमाना है यह नी लडाई छे पैसा नी लडाई छे यह इस्टेटस नी लडाई छे हूं उचा चूं मोटा चूं मारा उपर कोई नती तो मने अख्णागाउं नमस्कार करे मान कृतिष्ठा जो यह पैसा जो यह इतला माटे चूटणी मा अलग लोको उवा थाए चे तो अब अधा प्रपंच करें प्रपंच न मतलब सूचे चे प्रपंच का मतलब क्या है यह यह जितना भी संसार है जितना भी जगत है इस जगत में शिवाय प्रपंच के कुछ नहीं है कई छेज नेती शिवाय प्रपंच के घर घरमा गाम गामा नग और नगर्मा प्रदेश देश्मा प्रपंच करवानों छे बस अब इस प्रपंच से उपर कैसे उठकते हो आप यह भी विचार की बात है कैसे उठकते हो विलकुल पटी सेखाय सो, एनाती उपर मनुस्य का सरीर ऐसा देह मिला है परमात्मा मानौने देह आपी छे तम्हे विचार करो, तम्हे शवारे उठो छो घरमाती बाहर निकड़ो छो रोड ऊपर शड़ा ऊपर सामें कूतरा छे धोर छे, विचार करो हमें मनुष्ट शामाटे या धोर केम हम मनुष्ट क्यों बने हैं और ये धोर क्यों बना है प्रिश्ण हुआ थाए छे की नहीं थाए कोई न कोई कर्म नो फल चे न मारा कि हम मनुष्ट बने हैं मनुष्ट भी होकर के मौटा मानस के घर में पैदा हुए हैं गुद्दिमान पैदा हुए हैं डनवान पैदा हुए हैं ये कुत्त धोर पशूफ पक्षी इनको ये हमारे जैसा सुख क्यों नहीं प्राप्तOh 심ने पूर्वजन्मों के सुन्यो का फल है मनुष्ट का देह प्राप्त हुआ है ये मनुष्ट का देह आवागमन से मुक्त होने के लिए प्राप्त हुआ है भले एकला प्रयास न थाई सके हमारा जीवन मां की मुक्त थाई जाएं भागमन्ती मुक्त थी सके, ना था ही सके तो इतलो तो करी शको जो के फरीती अगले जन्मे माँ मानाओ योनी मढतले मनुष्च थाही जाओ इतलो तो करी सको जो जो मानित मर्फट मनित मपी है धीरा भागबतकार कहते हैं अरे मनुष्यों मनुष्य का सरीर बहुत नित अनित है लेकिन अनित सरीर से नित तक्त की प्राप्ती की जा सकती है इसलिए उस नित तक्त को जानना चाहिए भगवान के चरणों में मन लगाना चाहिए नसा नहीं करना चाहिए गव माता का पालन करना चाहिए हर घर में गाय होना चाहिए एक एक घर में गाय होना चाहिए तब बिचार करो काले डीजल बनते ही जाए इरानी रागती 25 सुत हते तमारी जमीन नो खेड़ुआ धू करशे गाय हसे तो बड़ा धसे न वेल हसे जब गाय नहीं होगी तो बेल कहां से होगा तो डीजल मिलता नहीं है तो टेक्टर तमारा बेरोप्या किलो भंगार मजशे यह भी बार बिचार करो फ्यूचर ने बिचार करो सो साल पची सूत हते इसलिए दूमातान पालम करो इन अदूर आपके बच्चों की गुद्धी बढ़ाएगा है गाय का बाचड़ा दूद पी करके दोड़ता है छलांग लगाता है और भैस का पाड़ा दूद पी करके वहीं स्पर जाता है है ना जिनने पासे गाय भैस हो जो ही लो तुम है हमने गौनों को देखा ऐसा है इसलिए गव पालन करो देरी येरी के लिए भैस पालो वी जी बाच्चे दंदा माटे भैस न दूद अपने लिए खुद के लिए तो गाय होना चाहिए आपके बच्चों को गाय का दूद पिलाओ उसकी बुद्धी तेज होगी स्वास्त अच्चा होगा गाय ना दूदमा रोग प्रतिरोधक छमता अच्चे तमें दवा नहीं लएनी पड़ेगी जो गाय का दूद हमेशे पीते हैं उनको कभी दवा नहीं खानी पड़ेगी लेकिन नियम से दूद पीना पड़ेगा नियम से तो यही बात चाँ गो पालन करो यही धर्म का पालन है आप लोगों का उद्धार तो बैसे ही हो गया स्वामी सुद्धानन जी महराज का जन्म आपके गाउं में हो गया तो तुमारे गाम न उद्धार को यह मस तहीं गया आपकारी दीजा चे तुमारे अब कहीं करवानों न थी एना पाचर चालबानों चे एना उपदेश नो पालन करवानों चे विजे कहा भगवान कहा भगवान को देखने जाओ गे तमारा आँख थी तुम्हारी आँख जोवा मा आउती नती तुम्हारी आँख से तुम्हारी आँख दिखाई नहीं पड़ती इस आँख से तुम पूरा गाउं बेवशक देख सकते हो मोटा टावार उपर चमे जाओ गामना छिला छपपर और अखा गामना जोई शकोच हो पर उस आँख से अपनी पोतानी आँख तुम नहीं देख सकते हो तो जब तुम अपनी आँख से अपनी आँख नहीं देख सकते हो भगवान को कैसे देखो करो बिशार से करो शू उपाये चे शू उपाये चे भगवान देखो भगवान को कहा से देखो जिस आँख से आँख का झाजब नहीं दिखता है जो आज संतों को भगवान का दर्जा दिया गया है इश्वर जैसा माना गया है संतनों दर्षन थी जाए अन्य एन्य भगवान ना दर्षन थी गया एकला माटे आपके गाउं में इनका जन्म हुआ ये देश विदोशों में सब जगे गूमे योग का प्रचार प्रतार किया योग की विद्या प्राप्त की और कई वर्षों के बाद आज आपके गाउं में इदर्षन देने के लिए आए आप लोग सब भगशाली है जिस गाउं में संत महात्माओं का आना जाना होता है भोले बाबा का मंदर है यहां में चला गया राजा अनक के कोई डिगरा डिगरी नहीं थी एक डिगरी थी एक लड़की थी लड़का नहीं था लिगरा नहीं था एक डिगरी थी बस तो चोर जाकर के राजा की कमरे में बैठ गया कि राजा रानी सो जाए तो फिर हम चोरी करें उसी समय राजा रानी से कह रहा था हमें कोई संतान नहीं हुई लड़का नहीं हुआ एक लड़की है लड़की की शादी कर गयें तो दामांद को अपना यहां का राजा बना गयें अपने दोनों जा करके जंगल में तपश्या कर ये बात चोर ने सुचा चोरी करके कितना किटली लिजे इस संबक्ति एक दो किलो सोना चांदी ले जाऊंगा अगर इसकी लड़की से मारी लगन थाई जाए तो लड़की भी मिलेगी, राज भी मिलेगा, दागीना भी मिलेगा जजेकार हो जाएगी, तो उस चोर ने चोरी नहीं गी, देखो चोर ने चोरी नहीं गी, बाते खा गया दूसरे दिन बजार में गया, और जाकर के उसने महात्मा का भेश बना लिए, संत बन गया, साधू बन गया यहां राजा ने सभा बुलाई, मंत्रियों को बुलाया, और कहा के देखो, कोई बहुत नेक आदमी को लेकर के आओ, सज्जन पुरुष को उसके साथ हम अपनी राजकुमारी की साधी इना लगन करीदेश तो मंत्रि लोग ने कहा कि महाराज ऐसा नेक आदमी तो कुई महात्मा ही मिलेगा, गरस्त वाले तो प्रपंचे पड़ जाते हैं, कुई संत ही मिलेगा, का संत को लाओ, वो लोग खोजने के लिए निकले, खोशते खोशते कई संतों से उनने कहा, कि वही राजकुमारी करते धोंगी साधू के पास कोई चोर था ना चोर के पास कहुंच गय कि तो चोर नहीं ने कहा कि अच्छ थी कि बताएंगे तो राजा के पास गए राजा को मंत्रियों ने बताया एक महात्मा मिले हैं वो बताएंगे कैसे हैं का माराज बड़े सुन्दार हैं बड़े तपस्वी हैं तो राजा ने राणी को बुलाया राजकुमारी को बुलाया चलो अपने लोग दर्सन माटे चलिए तो जो चोर महातमा बन गया था उसके पास राजा राणी और राजकुमारी सौने के थाल में ही मारी कन्या साथे लगन करी लेओ तमेया यान राजा थाई जाओ जंगल में तपस्या करवा वाटे जैश्टे चोर की बुद्धी पलट गई बुद्धी में भगवान बैट गए ओहो जिसके पास इतनी संपत्ति है एकला मोटा देशना राजा चे अकूद संपत्ति ना पासे चे शेना चे सोना ःचान्धी दागी नवद्धू चे नपसे आतपस्या करवा जाए जैशे मैं नकली शादू का भेश्व मेंने बनााया मैं इसके जाल में आ गया मैंने ये क्या कर दिया मेरी बुधी कैसी भृ ब्रुष्ट हो गई नहीं नहीं मैं साधी नहीं तैसे तारी मुझ नकली थी तो तो बजार की राम लिला में खरी ते उन्मेलोगों को नातक dalती नकली वाल नकली डाडी नकली मुझ तरहें काड़ी दी राजा ने पगे असली नती नकली शादू में मुझे इतना बड़ा राज मिल रहा है तो अगर मैं असली सादू बन जाऊं तो पृत्वीनी सारी संपक्ति मारी थी यह से यह बुद्धी का चर्थ ऐसी बुद्धी हो जाए हमारी ऐसी बुद्धी हो जाए देखो गलती सही सबसे होता है आखा जीवनमा सवार्ती सांज शुदी अच्छा काम भी होता है आपके दोरा खराब काम भी हो जाता है दोनों काम हो जाते हैं इसलिए आपके कपड़े में महल लग जाता है आप साबुन से धो लेते हो, पाउडर में धो लेते हो आत्मानु भजन, गुरु मंत्रिनी माला, बोले बाबानी सेवा, संतोना धर्षन, संतोनी सेवा, इनसे मन का मैल साटा, इसलिए अपने जीवन को धन बनाने के लिए धर्म का पालन करना चाहिए अच्छे अच्छे काम करना चाहिए अच्छी बात बोलना चाहिए अच्छा भोजन करना चाहिए जैसा भोजन करोगे बैसी तुमारी बुद्धी बनेगी कि तुम जो भोजन करते हो वो सात्यक होता है राजस होता है और ता तो दिवताओं को मिलता है और तामस भोजन करते हो तो उसका सुख्ष मफल देक्त ले जाते हैं राक्षस ले जाते हैं असुर ले जाते हैं और जो तुमारे भोजन का फल ले जाते हैं वो बैशी ही तुमारे उपर क्रपा करते हैं इसलिए अच्छा भोजन करना चाहिए आह लखन awareness की सुद्धी से हमारे जीन में पवित्रता आती है सुध्दता आती है सुध्ध जित्सक्र मन पवित्र मन की आसन जिसका मन पवित्र होता है उसके हिरदए में भगवान आकर के बैठ जाते हैं अब सब्सक्राइब में पर मात्मा निवास हो ऐसी मंगल कामना और संतसरी आज आने का कोई प्रोग्राम था नहीं लेकिन आपके गाओं के अवतारी फुरुष ने कहा नहीं चलना पड़ेगा मेरा जन्मिस्थान है हमें पहले ना पाड़ी दिदिया थी यह नहीं मारे नती जावानू यह नहीं हो यह बापू मारे बीजा कारकिम थे लेकिन का नहीं हमारा बापू जन्मिस्थान है वो हम तीस साल से गए नहीं तीस साल बाद वहां गए दो दिन पहले बहुत बड़ा फंक्सन था तो फिर हमारा भी मन हुआ के चलो चला जाए तो आप लोगों के साथ देखाए इतने छोटे से छोटी सी सूचना में एक दो गंटे में ही पूरे गाओं के लोगों ने बहुत स्वागत किया और मान दिया हमारी बाद सुनी इसका मतलब है आपके दिल में भगवान का परमात्मा का निवास है पूरे गाओं की खूब सम्रुद्धी हो आप लोग खूब आगे बढ़ो ऐसी मंगल कामना के साथ अपनी बाणी को यहीं विश्राम देते हैं धर्म की अधर्म का प्राणियों में विश्य का हर माह दे खुब खुब धन्यवाद सदाने जिमाराज सुर्य नारा ने कुरूपा होईशे जहने उपर सुर्य नारा ने कुरूपा होई यह गायतरी मंत्रा जहने अंदर सुर्य नारा ने कुरूपा होई यह गाओं नो दूद हमेशा पीडू होईशे कारण यी स्डूरीय केतू नमनी नाड़ भाब भीष सान। आठु कारण के दिक कर से गाए जोस थिया हैं तेज खाए जोस थार भीष से पस्चास देज धूड भेष भाब भाब .... करन दिक एन दिक के देश ör्छी महाणे कर से गाएं जुद्पिवो तिरी जिवात करी मार्ची पतांजल योक्षास्तरम अलखेशे अस्ते प्रतिष्ठायम सर्वरत्नो पस्तानम एम ने कहीं बे द्रश्टां तो दिधा के चोरी ना करवी चोर जो कदा चोरी करें पन जो जुठा भगवावस्त धारन करे तो एने राजिकन्या म एने राजिमाले एने सोनाचांदी ना जवरात माले परन्तु आपने भगवावस्त तो नथी पेरवा परन्तु मंधी पन क्यारे कोई नू दन अपरन करू नहीं ये अस्ते प्रतिष्ठायम सर्वरत्नो पस्तानम जे चोरी नथी करतो तेने सरो रत्नी प्राप्ति तेई ज अपने जीवन में उतारवा जेवी चे आपने खुप खुप तेमनों अभार्मानी के पुझी श्री है राजकोर्ण पोग्राम कैंचल करी मारी नानी विनती सामडी अन्या पदार पन करू अवे आपने चाहिये तो पनी बापूर स्वामी जी ना पदार उब अशेक्या हो यह लागे कारण के बेफीट ना पते उत्रा धिकारी से संक्राजारजी महाराज और पूरो दिवस्पोता ना इतले बद धर्म प्रवोचन मा व्यस्त होई से द्वारकामा अपने दर्शन थाता ने खूब बोटी जवाब दारी से चता है संतों इकुर्पाती आप सरवनी पुझे संक्राव जारजी महारा जाए पदयारी बदल खुखुखुगे नहीं चाहिए कियारक बविश्मा जो अपन काय कारिकरम थाए और आपको तमरी पांसे विंदन ते लिवा आवे न मने अगल करें तो पासा कुरुपा कर जो के चालो भाई उम्मारा बारको ने मोलो हम जो आशाज नहीं है अमने पन मोक्ष नहीं है खराब कर्म करता में डरी जाए कि अमें भेक पेरो से पान ना गले नो भूरे वाई चाहा पाने बिली न पिवाई तमा अपो गांजा न न फुकाए कोई नी साथे जूठ न बोले कैम तो अमें भगवा वस्त्रदारान के रह पस्तु धनिवाद हरियूं जे गिंगरदैंट प्रदर्शन बज्दूज एक साथे एकत्र ठयू अने महापुरुशों नों आया एक पची एक आगमन थतू रहू अने छले उपरना स्टेजे पहुजी गया अने छेक सेंत्रा चैने जी माराच्पन स्वत्निवास ने आगने आवी गया अहो बाई